हेलो नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है और आज की वीडियो नंबर फाइव vedic maths की वीडियो नंबर फाइव, जिसमें मैं आपको बताने वाला हूं कि थ्री सिक्स और नाइन का कोई भी नंबर हो आप उसको कैसे multiply करेंगे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ये वीडियो पूरी देखें। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो अपने दोस्तों को जरूर शेयर करें। चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आपको पता है कोई भी नंबर है, जैसे थ्री सिक्स नाइन से कोई भी नंबर स्टार्ट होता है, चाहे वो डबल थ्री हो या फिर डबल सिक्स हो या फिर ट्रिपल सिक्स हो या फिर ट्रिपल नाइन हो, किसी भी नंबर को एक दूसरे से जब आप multiply करेंगे तो उसको कैसे करेंगे, very short period of time में मैं इसको बताऊंगा। आप दो या तीन सेकंड में आप इस वीडियो इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। जैसे कि आपके सामने पहला क्वेश्चन मैं आपको करा रहा हूं, जैसे आपको multiply करना है double three into double three. इसको जब आप multiply करेंगे तो वेरी सिंपल ट्रिक है। क्या करना है, पहले लास्ट की दो डिजिट को multiply कर लें। लास्ट को दो डिजिट को जब आप multiply करेंगे तो क्या करना है, आपने इसको लिखना है दो डिजिट में जीरो नाइन हो जाएगा। बात क्लियर? अच्छा, जीरो नाइन लिखेंगे तो करना क्या है, इन दोनों के बीच में ये देखिए दो डिजिट में है, ये दो डिजिट में है और ये भी दो डिजिट में है। तो आप लिखेंगे कैसे, इनके बीच में एक एक डिजिट का गैप रखेंगे, जैसे जीरो नाइन और एक डिजिट का इसके बीच में गैप और एक डिजिट इसके पहले। करना क्या है, इसमें से वन माइनस कर देना है नाइन से, वन माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा एट, और इसमें वन को प्लस कर देना है। इसमें से आपने माइनस किया और इसमें क्या कर दिया, प्लस वन कर दिया, इधर कितना आ जाएगा वन। बात क्लियर है? जब आप इन दोनों नंबर को multiply करेंगे तो वैल्यू कितनी आएगी, वन जीरो एट नाइन। क्लियर हो गई? एक और क्वेश्चन लेते हैं। जैसे एक और नंबर ले लेता हूं मैं, डबल थ्री इंटू डबल सिक्स। ठीक है, इसको multiply करना है, इनको multiply करेंगे तो कितना आ जाएगा, एटीन आ जाएगा। लेकिन इसको लिखना कैसे है, वन, इनके बीच में एक डिजिट का गैप और इससे पहले एक डिजिट रखेंगे, इसके बीच में एक डिजिट रखेंगे। क्या करना है, मैंने आपको बताया था कि इसमें से वन माइनस करेंगे, इसमें से वन माइनस करेंगे इधर सेवन आ जाएगा, और इसमें वन प्लस कर देंगे इधर कितना आ जाएगा ट्वेंटी वन। तो नंबर क्या हो जाएगा two one seven eight. Double three और डबल सिक्स को जब आप multiply करेंगे तो वैल्यू कितनी आएगी, टू वन सेवन एट। क्लियर है? ठीक है, एक और क्वेश्चन से समझते हैं। अगर आप इन नंबर्स को multiply कर रहे हैं, जैसे डबल थ्री इंटू में डबल नाइन को multiply कर रहे हैं, इन दोनों को लास्ट को multiply करेंगे तो वैल्यू कितनी आ जाएगी ट्वेंटी सेवन। लिखना कैसे है, टू सेवन, इनके बीच में वन डिजिट, इससे पहले वन डिजिट, राइट। इसमें से वन माइनस करेंगे इधर कितना हो जाएगा सिक्स हो जाएगा, इसमें वन प्लस करेंगे इधर कितना हो जाएगा थ्री हो जाएगा, तो वैल्यू क्या हो जाएगी थ्री टू सेवन सिक्स। जब आप इन नंबर्स को multiply करेंगे, you can check, आप multiply करके देखें आपको पता चल जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन ले क्वेश्चन में हम देखेंगे कि जब कभी भी आप multiply करें डबल थ्री into triple three, इन नंबर्स को आपने multiply करना है। सबसे पहले क्या करना है, आपने डबल डिजिट वाले नंबर्स लेने हैं, डबल डिजिट लेना है। लास्ट में कितने हैं, थ्री डिजिट है, तो बीच में आपको क्या रखना है, इसको multiply करोगे तो ये कितना हो जाएगा, तीन डिजिट में रखेंगे, जीरो, उसके बाद गैप, उसके बाद कितना आएगा, फिर अगेन एक गैप आएगा, उसके बाद आप कितना रखेंगे, नाइन रखेंगे, उससे पहले एक और डिजिट रखेंगे। बात क्लियर है। पीछे की वैल्यू भी क्या करना है, जैसे ये जीरो नाइन होता है, ठीक है, तो लास्ट के लिए तीन डिजिट रखना है, पहले के लिए दो डिजिट रखना है, ठीक। तो क्या करेंगे, multiply करने के बाद उसके बाद क्या करना है, इसमें से वन माइनस करना है, वन माइनस करने के बाद इधर आ जाएगा एट और इसमें वन प्लस कर देना है तो कितना हो जाएगा वन, राइट। लेकिन बचा क्या, एक थ्री बच जाएगा। अगर एक थ्री बच जाएगा तो उसके लिए आपने एग्जैक्टली क्या उतार देना है, नाइन कॉपी कर देना है। तो ये नंबर हो जाएगा, जब आप इसको multiply करेंगे तो ये वैल्यू क्या हो जाएगी, ten thousand nine hundred eighty nine. Clear है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन एक और नंबर ले लेते हैं, जैसे ले लिया मैंने double three into triple six. Clear. आपको क्या करना है, वेरी सिंपल, पहले दो डिजिट्स को multiply करना है, पहले इन दोनों को multiply करना है। ये वैल्यू क्या हो जाएगी आपकी एटीन। एटीन के बीच में क्या करना है, एटीन, बात क्लियर है। एटीन को इस तरीके से लिखना है, लास्ट में कितना रखना है, थ्री डिजिट रखना है। यहां पर आपको थ्री डिजिट रखना है और यहां पर आपको दो डिजिट रखना है। क्लियर। उसके बाद क्या करना है, इसमें से वन माइनस करना है, इसमें से वन माइनस करेंगे ये वैल्यू कितनी हो जाएगी सेवन, और यहाँ कितना हो जाएगा टू, और इधर क्या कितना हो जाएगा, ये वैल्यू हो जाएगी आपकी नाइन। ठीक है, बात क्लियर है। आप इसको multiply करके देख लेना, आपको पता चल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने एक और नंबर लेता हूं मैं, double three into triple nine. जब आप इसको multiply करेंगे तो वैल्यू क्या हो जाएगी, यू कैन चेक. ठीक है, क्या करना है, इसको multiply करना है, ये वैल्यू कितनी हो जाएगी ट्वेंटी सेवन, बीच में दो डिजिट रखना है, इधर हो जाएगा और इधर हो जाएगी एक डिजिट, इधर एक डिजिट हो जाएगा। उसके बाद इसमें से वन माइनस करेंगे, इधर हो जाएगा सिक्स और इधर हो जाएगा आपका थ्री और इधर हो जाएगा नाइन। जब आप इसको multiply करेंगे तो ये आएगा। ये क्वेश्चन हमने पीछे भी किया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। नेक्स्ट क्वेश्चन को अगर मैं multiply करता हूं क्या हो जाएगा, जैसे double three into triple three, ठीक है, इसको multiply करना है, या फिर double six into double six को multiply करके देख लो। Double six into double six को multiply करके देखोगे तो क्या हो जाएगा, लास्ट वाली डिजिट्स को multiply कर लेना है, स्क्वायर कर लेना है, थर्टी सिक्स हो जाएगा, ये हो जाएगा, इनके बीच में एक डिजिट का गैप, इसमें से वन माइनस करना है, इधर हो जाएगा फाइव, इसमें वन जोड़ देंगे, ये वैल्यू कितनी हो जाएगी फोर थ्री फाइव सिक्स। इसको जब आप करेंगे, ये तीन डिजिट में है, लास्ट में थ्री डिजिट रखना है, इसको आप multiply करेंगे तो ये कितना हो जाएगा नाइन डबल डिजिट, उसके बाद कितना हो जाएगा जीरो और इधर कितना हो जाएगा वन डिजिट। क्या करना है, इसमें से वन माइनस करना, इधर हो जाएगा एट और इसमें वन प्लस कर देना वन और इधर कितना हो जाएगा नाइन। जब आप इसको multiply करेंगे तो आपको ये मिलेगा। एक और नंबर लेते हैं, डबल सिक्स इंटू ट्रिपल सिक्स, ठीक। लास्ट में आपने इनको multiply करना, कितना हो जाएगा थर्टी सिक्स, कितना हो जाएगा थर्टी सिक्स। आपने इधर दो डिजिट रखना है, इधर वन डिजिट रखना है। इसमें से वन माइनस करेंगे फाइव हो जाएगा, इसमें वन प्लस करेंगे फोर हो जाएगा और इधर नाइन हो जाएगा। बात क्लियर है? ठीक है, आपको ये चीज क्लियर हुई। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। जैसे आप, आप इसको multiply करेंगे, इधर हो जाएगा आपका ट्रिपल थ्री इंटू ट्रिपल सिक्स। इसको जब आप multiply करेंगे तो लास्ट के डिजिट को multiply करेंगे तो वैल्यू कितनी हो जाएगी वन एट, इधर डबल डिजिट और इससे पहले भी डबल डिजिट। बात क्लियर है, क्योंकि ये ट्रिपल डिजिट में है तो इन सबको हम ट्रिपल डिजिट में काउंट करेंगे। ठीक, तो इसमें से वन माइनस करेंगे, ये वैल्यू कितनी हो जाएगी, ये हो जाएगा सेवन और इधर भी कितना हो जाएगा सेवन, इधर कितना हो जाएगा टू और इधर कितना हो जाएगा टू। दो बार इसको सॉल्व करेंगे। बात क्लियर है, समझ आ गया? ठीक है, एक और क्वेश्चन लेते हैं। जैसे अगर मैं आपको बताता हूं कि भाई आपने फिर अगेन multiply करना थ्री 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 इंटू में सिक्स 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 अगेन सिक्स। ठीक है, वही तरीका फॉलो करेंगे। पहले क्या करना है, ये वाली वैल्यू थ्री डिजिट में है, ये भी कितनी है थ्री डिजिट में है। इसको पहले थ्री डिजिट में रखेंगे, थ्री डिजिट में रखेंगे, नीचे पीछे रखेंगे, आप बैक साइड में रखेंगे फोर डिजिट में। तो वन टू थ्री, और इसको जब आप multiply करोगे तो ये हो जाएगा एटीन को एट और इधर हो जाएगा वन और इधर रखेंगे डबल डिजिट। बात क्लियर है। इसमें से वन माइनस करेंगे डबल सेवन हो जाएगा ये, क्योंकि ये तीन डिजिट में बनाना है। उसके बाद इधर कितना हो जाएगा डबल टू हो जाएगा, वन ऐड कर देंगे इसमें वन, इस फिर अगेन वन ऐड कर देंगे। उसके बाद एक सिक्स बच रहा है तो इधर कितना हो जाएगा नाइन हो जाएगा। बात क्लियर है। इसी तरीके से और भी क्वेश्चंस हैं। Nine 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 into double three को आप जब multiply करेंगे तो वैल्यू क्या होगी। तो ये क्वेश्चन, इस क्वेश्चन को अगर आप देखोगे तो ये कितना है, लास्ट में इसको आपने दो डिजिट बनाना है तो पहले आपने पीछे की तरफ तीन डिजिट रखना है, तो ये कितना हो जाएगा ट्वेंटी सेवन हो जाएगा। ये ट्वेंटी सेवन ट्वेंटी सेवन, इधर दो डिजिट रखना है और इधर एक सिंगल डिजिट रखना है। तो इसको जब आप माइनस करेंगे इसमें से कितना हो जाएगा सिक्स और इधर कितना हो जाएगा थ्री हो जाएगा, और बीच में कितना रखेंगे नाइन रखेंगे। ये बात क्लियर हुई। एक और क्वेश्चन लेते हैं। जैसे एक, एक क्वेश्चन को और मैं multiply करता हूँ, three into three into six into six into six, ठीक है। इसको जब आप multiply करेंगे तो ये वैल्यू कितनी हो जाएगी एटीन, ठीक है। बीच में आपने दो डिजिट रखना है, इधर सिंगल डिजिट रखना है, क्योंकि लास्ट में कितना है ये तीन डिजिट है, ठीक। इसमें से माइनस करेंगे सेवन और इधर हो जाएगा टू और बीच में कितना आ जाएगा नाइन। इसकी वजह से बात क्लियर है, एक एक्स्ट्रा होने की वजह से इधर कितना आ जाएगा नाइन। अगेन multiply करते हैं।
Double six into double nine, double six into double nine को जब आप multiply करेंगे तो दो डिजिट में है, इन दोनों को multiply करेंगे तो ये कितना हो जाएगा फिफ्टी फोर, ठीक है। इसके बीच में वन डिजिट, इसके बीच में वन डिजिट, इसमें से माइनस करेंगे इधर हो जाएगा थ्री और इसमें से इसमें ऐड कर देंगे ये कितना हो जाएगा आपका सिक्स। बात क्लियर है? वन इसमें से माइनस किया और इसमें वन ऐड कर दिया, तो इसके आगे लिख देना है। एक और क्वेश्चन, ठीक है, double six into triple nine, जब आप इसको multiply करेंगे तो क्या होगा? देखो सिंपल है, बहुत सिंपल है। इधर पीछे आपने तीन डिजिट रखना है और पहले आपने आपने दो डिजिट रखना है, तो इसको multiply करेंगे तो ये कितना हो जाएगा फिफ्टी फोर, तो इसके बीच में दो डिजिट आएगा और इससे पहले एक डिजिट आएगा, तो इसमें से माइनस करना, इधर आ जाएगा थ्री और इधर आ गया थ्री और इधर आ जाएगा सिक्स और एक जो नाइन बचेगा उस नाइन के लिए आपने एज इट इज पुट कर देना है नाइन। बात क्लियर? ठीक है, तो आई होप आपको ये चीज बहुत अच्छे से क्लियर हुई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो आप वीडियो को लाइक करें और शेयर करें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, कीप स्टडिंग।